नमस्कार दोस्तो स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चेनल में दोस्तो आज की इस वीडियो में हम एक बार फिर से हाजिर है आप लोगों के लिए एको नई जानकारी को लेकर दोस्तों आज की इस वीडियो में हम जानेगे चिल गोजा के होने वाले स्वास्त फाइदों के बारे में किस प्रकार यह हैल्थ के लिए benefits होता है चलिए जानते हैं दोस्तों चिल गोजा भारत में नियोजांक की नाम से जाना जाने वाला एक pine nuts होता है जो चिलगोजा पाइन व्रक्ष पर उखता है ये नट्स वास्तों में चिलगोजा पाइन व्रक्ष के एक बीच के रूप में होते हैं हलाकि विबिन प्रकार के पाइन नसलों से प्राप्त विबिन प्रकार के पाइन नट्स मार्केड में आपको बहुत सारे मिल सकते हैं अलग-अलग प्रजातियों के पाइन नट्स के हकार, स्वाद और पोशक तत्व अलग-अलग होते हैं आम तोर पर पाए जाने वाले पाइन नट्स चिलगोजा नट्स ही होते हैं भारत में इसके सुष्क तापमान के कारण उत्तर पश्ची में हिमाले के शेतर में इसकी खेती बहुत ज़दा की जाती है पाइन नट्स का उत्पादन हिमाचल प्रदेशों में भी किया जाता है पाइन नट्स को खाने से पहले इसकी भारी तोचा को हटा कर खाना चाहिए यदि आप इसे कई दिनों तक रखना चाहते हो तो इसकी भारी तोचा को आपको बिलकुल नहीं निकालना है चिलगोजा पाइन नट्स छोटे स्वादिष्ट और पोशक तत्वों से भरपूर होते हैं इनमें अच्छे और स्वस्त मोनो सेचूरेटेड फेटी एसिड और एंटी ओक्सिडेंट पाए जाते हैं चिलगोजा नट्स विबिन प्रकार के पोशक तत्वों का एक अच्छा स्थोत माना जाता है यह स्वस्त वसा के साथ साथ प्रोटीन का भी एक मैत्वपूर्ट स्थोत होता है इसमें कार्भो हाइडरेट के मातरा बहुत कम होती है चुकि चिलगोजा नटस में फेट उच्च मातरा में पाए जाता है यह उड़जा का एक अच्छा इस्तरोत इसे माना जाता है इसमें नमे की मातरा कम होती है इसके साथ साथ इसमें विटामिन B1, विटामिन B2, Bc और पोटेशियम, मेगनीशियम और फासफोरस, आईरन, जिंग, केलशियम, मेगनीज और कोपर जैसे पोशक तत्व इसमें पाए जाते हैं तो चलिए दोस्तों अब जानतें इसके विशिष्ट फाइदों के बारे में दोस्तों नट्स का वसा का यानि की शूगर का जो एक इस्तरोत होते हैं अन्य नट्स की तरह चिलगोजा, पाइन नट्स भी वसा का एक बहुत समरद इस्तरोत है अनुसंदाण ने बताया कि इसमें उपस्तित कुल वसा का 90% अंसंतरब्त वसा यानि की स्वस्तु वसा होता है इस असंतरब्त वसा में 51% लिटलिक फेट और 36% ओलिक अईसिड होता है लिटलिक फेट होने के कारण चिलगोजा नत्य हंध्य की रक्षा करता है और कोरोनरी हर्दे रोक की संभावना को कम करता है इसमें मुझूद स्वस्त वसा के कारण या उच्छ कोलेस्टोल के इस्तर को कम करने में बहुत ज़्यादा फायदे मन्द होता है और पूरे लिपिट फ्रोफाइल को बना कर रखता है या आईरन का एक अच्छा इस्तरूत माना जाता है जो गर्वती मैलाओं के लिए आवशक पोशक तत्व है क्योंकि आईरन एनेमिया रुक को रोकने और भूर्ण हीमोगलोबिन उत्पादक में आपके साहता कर सकता है चिलगोजा पाइन नर्स में पाए जाने वाला असंतरप्त वसा इंसूलिन सवेदन शिल्ता बढ़ाने में मदद करता है इसके लावा इसे बोजन के साथ सेवन करने से यह गलाईसेमिक सूच कांग को कम करता है जो मदू में हैं रोगियों के लिए लाबदायक होता है कभी कभी शाकारी आहार के माध्यम से शरीन में प्रोटीन की आपूर्ती करना मुश्किल हो जाता है तो दोस्तो चिलगोजा नर्स शाकारी आहार के माध्यम से प्रोटीन पाने का एक महत्वपूर्ण इस्तरोत होता है चिलगोजा नर्स में एमिनो एसिड पाये जाता है जो इन्हें प्रोटीन का अच्छा इस्तरोत बनाता है इसमें लाइसीन भी पाये जाता है जो एक आवशक एमिनो एसिड है यह अनाजबे बहुत कमात्रा में मुझूद होता है इस प्रकार शरीन में प्रोटीन की पूर्ती करने के लिए आप चिलगोजा नर्स को अपने आहर में शामिल कर सकते हैं इसके अलावा अनुसंदान ने पाया है कि पाइन नर्स में पाये जाने वाला प्रोटीन आईसोलेट जो की एक प्रोटीन का शुद रूप्त जिसमें से एक अंधिया गेर प्रोटीन गटक हटा दिये जाते हैं उच्छे रक्तचाप यानि कि हाई बीपी वाले व्यत्तियों म व्यत्तियों में उनके रक्तचाप को कम करने में मदद मिलती हैं दोस्तों पाये नर्स में बहुत अधिक अधिक मातरा में एंटी आक्सिडेंट पाये जाते हैं इसके अलावा ये पाये नर्स फ्री रेडिकलिगल्स को हटाने और और Randy लड़ने में आपकी मदद करते है इन पाइन नट्स में वीविन प्रकार के एंटी ओक्सिडेंट और केटेचीन, लुटीन, काइकोपीन और केरिटिनोईड पाए जाते हैं चिलगोजा में पाए जाने वाले मोनो अंसेचुरेटेड और पोली अंसेचुरेटेड फेटी एसीड अस्वस्त कम घनत्व वाले लिपो प्रोटीन कोलेस्टोईल को कम करने में मदद करते हैं इसके लावाद चिलगोजा पाए नट्स में टोफो फेरोल इसको आरेल करने में मदद करता है इसमें मुझूद स्वास्त को अच्छा करने का एक योगी होता है जो उच्छ कोलेस्ट्रोईल के इस्तर को कम करने में मदद करता है दोस्तो देनी कार में चिल गोजा पाइन नट्स का सेवन करने से यह लीपिड चया पचये को नियंतरित करता है अर्थात यह उर्जा के इस्तरोत के रूप में वसा का उप्योग बढ़ाते हैं और शरीन में इसके बंडारन को कम करते हैं इसके लिए आप पाइन नट्स या पाइन नट्स को तेल को नियमित आहार के रूप में ले सकते हैं दोस्तों जब हमारे शरीन में संतरप्त वशा की मातरा बढ़ जाती है तो हिर्दे रोग जैसी इस्तधी पेदा होने लगती है यानि कि हार्ड के रोगों की समस्या होने लगती है पाइन नट्स में कुल फेट का सिर्फ 13-15 प्रतिशत संतरप्त फेटी एसीड होता है इस तरह अच्छे फेटी एसीड होने के कारण पाइन नट्स रक्त और धमनियों में कुल कोलेस्टोईल, LDL कम गनत्व, लेपो प्रोटीन कोलेस्टोईल, VLDL के गठन को कम करते दे हैं और उसको बढ़ाते हैं, तो दोस्तो यह थे इसके फाइदे और इसके बेनिफिट्स, उमीद करता हूँ दोस्तो आपको मेरी यह वीडियो पसंद आई होगी, दोस्तो अगर आप लोग नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल ना भूले और बेल आइकन को बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार दोस्तों